इस वीडियो में CMA Skill Training के रिकार्डिंग में पूरा इंफॉर्मेशन देंगे आपने सही वीडियो पे क्लिक किया है तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा और हाँ वीडियो स्टार्ट करने से पहले छोटा सा रिकोस्ट करेंगे चैनल पे नए हो तो प्लीज चैनल क सब्सक्राइब करके और नोटिफिकेशन विल दबाद दीजिए ताकि आपको CMA रिलेटर एक भी इंपॉर्टेंट अपडेट और एनाउंसमेंट मिसना हो पार सबसे पहले बात कर लेते हैं CMA Skill Training Portal से रिलेटर CMA के Official Website पर आ जाना है उपर में Students का सेक्षन है आपको इस पर क्लिक करना है जैसे ही क्लिक करोगो फिर Scroll Down करके थोड़ा सा नीचे आना है इसके बाद Skill Training Portal आपको सो करेगा आपको वहाँ पर क्लिक करना है जैसे ही आप लोग वहाँ पर क्लिक करते हो Skill Training Portal पर तो आप लोग ICMA के Skill Training Portal पर चले आओगे सबसे पहले डाउट आ सकता है कौन-कौन से Student Skill Training Portal के लिए इलेजबल है तो इसके लिए आप लोग चेक कर सकते हैं Skill Training Portal पर आकर Intermediate के लिए होता वो Single Group भी दे रहा है तो दे सकते है Skill Training और जो बोथ Group दे रहा है वो भी दे सकते हैं देखो बोथ Group देने वाले के लिए Compulsory होता जो लोग Single Group दे रहा है तो Single Group नहीं भी दोगे तो चल जाएगा Skill Training वो Next Attempt में भी दे सकते हैं Example के लिए समझ लेते हैं आप CMA का कोई भी एक Group का Exam दे रहा हो June 23 में आप चाहो तो Skill Training इस बार दे सकते हैं या Otherwise चाहो तो जिस बार Next Group दोगे उस बार दे लेना बट आपका Already कोई एक Group पास है आप Second Group कोई दे रहा हो CMA Intermediate का Then आपके लिए Compulsory हो जाएगा या ऐसा Student जो First Time भी बोथ Group का Exam दे रहा है उन Student के लिए Skill Training Compulsory हो जाता है और कोई एक भी Group दे रहा हो CMA का Then Compulsory नहीं होता वो Student पे Depend करता है तो जिन लोगों का भी बोथ Group का Exam दे लोगों के लिए Compulsory होता है नहीं दोगे तो Result Retail हो जाएगा इसका Exam कैसे देना होता है सबसे पहले आप लोगो Skill Training Complete करोगे इस सबके Related आपको Mail आ जाएगा इसके बात Online Exam होता है कोई Student चाहे तो Live के साथ साथ Recorded Lecture भी Skill Training को देख करके Complete कर सका है इसके लिए सबसे पहले Skill Training Portal पर आ जाना है Skill Training Live and Recorded Session आपको इस पर क्लिक कर देना है जैसा ही आप इस पर क्लिक करते हो आपके सामने New Dashboard सो करेगा यहां पर Registration Number, Date of Birth और Batch सेलेक्ट करोगे अभी तक June 23 के लिए कोई भी बैच नहीं आया है और नहीं Skill Training से Related कोई Mail आया तो जैसे ही इसके Related में कोई भी कर दूँगा ही अगर आपके पास आया है तो आप भी मुझे Message कर सकते हो या जभी भी आएगा तो आप मुझे Update कर देना मैं सबसे पहले वीडियो बना करके आप लोग को Inform कर दूँगा आप लोग Message कहां पे करोगे Charter Studies के Instagram या कोई Student अभी Instagram पे Message करता है CMA Intermediate या Foundation या Final का भी Student होगा तो मैं अपना WhatsApp नंबर उन Student के साथ Share कर दूँगा बाकि CMA Course के Related कोई भी Important Update और Announcement आएगा तो यही चैनल आपको सबसे पहले Update करेगा तो आप लोग प्लीज चैनल को सबस्क्राइब करके और लोडिफिक इसर बेल दबा दीजिए अभी तक कोई भी Current में Recent schedule भी Update नह नहीं होता, Intermediate से होता है